हेलो गाइज, वेल्कम बैक टोर यूटूब चैनल अत्यास ड्रीम वोल्ट, आप सबको मेरी तरफ से हापी नूँ येर और वंड़फुल येर अहेड, तो चलिए नए साल को कुछ हेल्थी खाने से शुरू करते हैं, तो आज की डेसिपी है सालेड, जो बहुत ही टेस्टी, ह इनरजी बूस्टर है, इस सालेड को आप किसी भी वक्त खा सकते हो, जैसे कि ब्रेकफ़स्ट में, डीनर में, लंच में या डायेट मील के तोर पर भी ले सकते हो, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, तो चलिए इस सालेड को बनाना शुरू करते हैं, तो हमने य होता है, हुकंबर बॉडी को हाइडरेटेड रखता है, तो मैंने आप एक टमाटर को फाइनली चॉप कर लिया है, तीन चॉपर ग्रीन चिली और कोरियांडर लीव्स, मैंने आप एक बाउल लिया है, और मैं इसमें कर्ड दाल रही हूं, आप चाहाँ तो होमेट कर ले सकत है, मगर नहीं ठीक होना चाहिए, यह भी बहुत सारे बेनेफिट्स होता है, जैसे कि यह डाइजेशन में हेल्प करता है, और इम्म्यूनिटी को बूस्ट करता है, और अब हम इसमें आड़ कर लेंगे चॉपट कुकंबर और राडिश, हमने इसमें सारे फ्रेश वेजिट पोमोग्रानेट सीट्स, ग्रेप्स भी हिल्थ के लिए बहुत ही बेनेफिशिल होते हैं, और एक कोलेस्टाल को रेड्यूस करते हैं, अब मैं इसमें ता रही हूं कटी भी हरी मिच, और एक बारी कटा हुआ टामाटर, अब हमें इन सब को कोट के साथ अच्छी तरह से मिक और अब हम इसमें वांटेबल स्पून शुकर आट कर रहे हैं, आपकी स्वीटनेस के हिसाब से आप शुगर की वांटिडी बढ़ा सकते हो, स्वादनुसार नमक, अब हम इसमें कोरियांडर लीव्स दाल लेंगे उपर से थोड़े से, और इसको फिर से अच्छी तरह से मि अब इसमें उपर से थोड़े से पोमगडानेट सीट्स दाल देजिए ताकि ए दिखने में अच्छा लगे अब हम इसमें बारिक कर रहे हुए कुरियांडर लीव्स दाल लेंगे उपर से अब देखिए हमारा सालेट तयार है, इसालेट खाने में बहुत ही टेस्टी होता ह है और हेल्थी भी होता है तो प्लीज इसे एक बार जरूर ट्राइ करना वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और जिन्हों ने अब तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है चानल को सब्सक्राइब भी कर देना वेल बटन दबा देना ताकि हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंशती रहें आपको हमारी सालेट की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना है लगे वेल्थी खाओ और हेल्थी रहो जल्दी लोटेंगे और बहुत सारी टेस्टी और डिलिशियस रेसिपी इसके साथ तब तक बाई गाइस टेक के